तो दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो है वो उन सभी इन्वेस्टर के लिए है जो बैंक के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं। बैंक के अंदर दोस्तों जो भी आरडी एफडी करते हैं वो सोचते हैं कि बैंक के अंदर अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे, अगर हम एफडी करेंगे तो हमारा पैसा सेफ रहेगा और हमारा पैसा डबल भी हो जाएगा। तो आज की वीडियो उन सभी के लिए है दोस्तों, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको क्लियर बताऊंगा अगर आप बैंक के अंदर एफडी करते हो तो आपका पैसा डबल नहीं होगा बल्कि आपका पैसा आधा हो जाएगा। वो कैसे होगा इसके लिए आपको कंप्लीट वीडियो वॉच करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे ये देख लीजिए, मान लीजिए दोस्तों आप कोई से भी बैंक में क्या करते हैं दोस्तों, एफडी करते हैं, कोई सा भी बैंक हो एक्स वाई जेड जिसमें आपका अकाउंट हो, ठीक है, आप क्या करते हैं एफडी करते हैं। अब एफडी के अंदर दोस्तों बैंक वाले यूं बोलते हैं कि 10 साल के अंदर आपका पैसा क्या होगा, डबल हो जाएगा। मान लीजिए आपने 5 लाख रुपए की एफडी करी तो बैंक वाले बैंक वाले आपको यूं बोलेंगे कि आप 10 साल तक अपना पैसा एफडी करो, 10 साल बाद आपको जो पैसा मिलेगा वो 10 लाख रुपए मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ तो ठीक है, 10 साल में पैसा डबल हो रहा है, हाँ हो रहा है, ठीक है। लेकिन सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो कि आपका पैसा आधा हो जाएगा? तो यहाँ पे ये चीज़ समझो दोस्तों, हमारी जो इन्फ्लेशन होती है वो हर साल दोस्तों 6% से बढ़ती है, ठीक है। तो दोस्तों अब इसमें जो हमारा फॉर्मूला यूज आएगा वो आएगा रूल ऑफ रूल ऑफ 70। अभी रूल ऑफ 70 क्या है, ये फॉर्मूला क्या बोलता है? अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया जो हमारी इन्फ्लेशन है वो हर साल 6% से क्या होती है दोस्तों, बढ़ती जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों सीधे सीधे हम लिखेंगे 70, इसको भाग देंगे 6 से, तो दोस्तों हम जब इसको डिवाइड करेंगे, हम भाग देंगे तो हमारा आएगा दोस्तों 11.6, 11.6 ईयर, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे एक चीज आप ये देखो, 10 साल के अंदर तो आपका पैसा डबल हो रहा है, ठीक है, लेकिन 12 साल अप्रॉक्स में मान लीजिए 12 साल, इसको 11 साल 6 महीने हैं, इसको अप्रॉक्स में मान लीजिए 12 साल, ठीक है। मतलब 10 साल के अंदर तो आपका पैसा डबल हो रहा है, लेकिन 12 साल के अंदर क्या हो रहा है, आपका जो पैसा है उसकी वैल्यू कम हो रही है, आपका पैसा आधा हो जा रहा है, ठीक है। आपने 5 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करे, ठीक है, 10 साल बाद कितने मिले आपको, 10 साल बाद कितने मिले आपको, 10 लाख रुपए, ठीक है। लेकिन वही पैसा 10 लाख रुपए है ना, 12 साल बाद कितना हो गया, समझ रहे हो?
पाँच लाख रुपए।
तो अगर आप सोचते हो कि मैं बैंक में इन्वेस्टमेंट करूं, बिल्कुल सेफ इन्वेस्टमेंट है, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि इन्फ्लेशन भी हर साल बढ़ती जाती है। अब आपके दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी, चलो ठीक है हम बैंक में इन्वेस्टमेंट नहीं करते, म्यूचुअल फंड में कर लेते हैं, लेकिन इन्फ्लेशन तो हर साल से बढ़ रही है, तो म्यूचुअल फंड में भी तो इसका इफेक्ट पड़ेगा। तो दोस्तों इसके लिए मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है, उसके लिए मैंने आपको बता रखा है अगर इन्फ्लेशन बढ़ती है, इन्फ्लेशन बढ़ती है तो उस हिसाब से आप आपका इन्वेस्टमेंट है उसमें भी कैसे चेंजेस ला सकते हो। अभी मैं हल्का सा शॉर्ट में आपको बताया था जिससे आपको क्लियर हो सके। तो दोस्तों जैसे मान लीजिए आप एक हज़ार रुपये मंथली की मंथली एसआईपी कराते हो, ठीक है। इसमें कुछ नहीं करना है आपको दोस्तों, ईएलडी बेस पे या क्वार्टरली बेस पे आपको टेन परसेंट आपकी जो एसआईपी है उसके अमाउंट को इंक्रीज करना है। दोस्तों अगर आप आपकी एसआईपी को इंक्रीज इंक्रीज करते हुए चलोगे तो दोस्तों जो भी मार्केट की इन्फ्लेशन है, ठीक है, जो भी हमारा जो मार्केट है साल भर में जो इन्फ्लेशन है वो छः परसेंट से बढ़ रही है, तो आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो छः परसेंट को बीट कर जाएगा, ठीक है। एंड फ्यूचर में दोस्तों आपके जितने भी गोल हैं वो अचीव हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में छोटी सी जानकारी थी, वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, जय श्री श्याम, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।